व्रेंट्स विलकम बेक और मैं उमेश रुए एक वाफिश से अफ सभी का स्वागत करता हूं आपके अपनी यूट्यूब चैनल मैंस श्टोक में तो आए मैंस श्टोक में आज हम लोग बात करेंगे क्लास 9 भारतिभवं मॊंदित्स उपरश्नावली पाठी जैसा की क्लास लाह नाथ भारतिभवं चट्ट्र वाह दो चर्वाले रहाखिक शमीकरन यानि linear equation in two variables यानि टू वरियेवल बढ़ा linear equation मना नहीं रेखिक समीकरण में आपको पता है जिस समीकरण का जो घात है वन है जो सैलेंट रहा तो इसको रेखिक समीकरण कहते हैं आप दो चर इसमें दो चर होना चाहिए यानि एक स्वाइब और भी कुछ ले सकते हैं इस तरीक करता हूं कि यह कोशन आपको एक दामे 100% एक बार में पूरा जहन में अर्जेश्ट हो जागा आप सुरू से लेकर लास्ट वीडियो के साथ बाना रहे है तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का स्वागत करते हुए को शुरुआत करते हैं आगाज करते हैं तो सबसे पहले क में ऑर चार पेंसिल का मुल्य चालीष रुपया कि आनिaux और चार पैंसिल का मुल्य चालीस रुपया थब सो है थे जो पो को संटुष्ट करती हूँ बोलता है कि यह कंडिशन दो कलम और चार पेंसिल का मुले चालिस रुपया है इसको संटुष्ट करते हुए एक आपको शमीकरन लिखना एक रेकिक समीकरन एक लिनियर उक्वेशन बनाना है जो इस डाटा को जो इस आकरा को सटिस्फाइड करता हो क्लियर अब देखिए इस समीकरन का अलेख खिचिए और जो हम समीकरन बनाएंगे उसका ग्राफ खिचना है अलेख खिचना है कैसे खिचा जागा कुस्टन में डिसकस करेंगे बहुत ही जी है ठीक है अब बोल रहा है कि जब एक कलम का मुले आठ रुपया में मिली हो जब यह पेंस्ल का मुले अलेक की सहता से उटकरना है जिब एक कलम आठ रुपय में हो तेक पेंसल का मुले कितना होगा क्लिए रहे को सब्लत करते हैंor Arc अब बिद्रस कि अगैं अब थे कुछ नहीं करना है टिखेंगे माना की House क्लम का मुल्य बरावर है इसू विपया धलम का दांग अमाली इसू डुप अमालु ये एवं क्या लिखेंगे एवं एक पेंशिल का मुले बराबत हुआ है क्यूंकि दो छरवाला है तो एक अग्याद चीज को एक्स माले और दुसरे अग्याद चीज़ को वाई माले तभी तो दो चरवर होगा ना यहीं मानने का रिजन था तो कलम को एक्स और पेंसिल को आए अब इसले लिखेंगा प्रसंद से यहांने चार प्रसंद करा है कि दो कलम और चार पेंसिल का मुल्य चालिस रुप्या तो एक कलम का अगर नाम एक्स है तो लॉजिक लागए दो कलम का क्या हुआ तू एक्स तू को एक्स उगुना कर देगे नहीं समझे माली जिए अगर पांच रुप्य वलाक यह कलम का दाम पांच रुप्या और ऐसा आप तीन कलम खरिते हैं तब कितना पे करना पड़ेगा तो फाइब को थिरी सेंटू करें फाइब तरी दा फ्यूप्टी ने पंदर रुप्या देना पड़ें यहां पड़ेगों का दाम एक्स है तब दूगों का तू को एक्स एक्स और पलस द कितना हो गया चालिस के लिए हमारा क्या है समीकरन ठीकर ना यहीं वह समीकरन हा जो इस आखरों को संटुष्ट करते हैं ठीकर ना बट इसको थोरा सिंपलेस्ट फ्रोब लिखिए इसको और सिंपल घरनी पैसींपल कैसे होगा तो अड़्था एक चीद देखिए इसमें सो हाँ दो कमन कर सकते हां दो Keith तो कमन के लिए एक चाहर यान पर दो कमन के चाहर में राइब करहें ऐसलेस्ट चालिस यहाँ पर लिख कनेने एक सबस्रस टू व्धारावश्ट चालीस उदर पलस टू इन्टू है इधर तो इधर आका डिवाइड हो जाएगा दोसे इन्टू जा दोसे डिवाइड बीज दूनी चालीज इसलिए एक्स पलस टू वाइब बराबर 20 यही हमारा समीकर्ण होगे संख्राइन हमारा बन चुका है यहां पर लिख सकते हैं इसलिए हमारा होगे इसी प्लस टू वाई बराबर 20 यहां तक व्य्कृषक रहां लिखे लिख कर निखा चुका है यही आपका एक एक आशर लोगा चली यहां तक होगया आपका उन्टाइन का लिख भराड़क कि अभ तो इस्ट्रेट लाइन होता है सीधी लाइन होता है ठीक है न उसके लिए हमको कुछ विंदू की जरूरत पड़ते हैं लाइन रोग करने के लिए दोग्वाइट्स चाहिए लिए दोनम पॉइंट्स को मिला दिया तो क्या बंजागा लाइन बन जागा तो आएए हम अपना मन से क्या करते हैं कुछ नंबर को अपने मन से ले ला है इसको समझने के लिए मैंसे कर सकते हैं एक्स बरावा 20-2 by equation first x का x इधर पलस्ट वाइ इधर आगा तो minus 2 by equation first अब देखें गराफ आलकल एकिले का करेंगे लिखेंगे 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 आज कि ओवाई बरावर है और वाई बरावर कुछ भी आपने सब्सक्राय प्राइब तूप गात दर हृट कि फाइब है यहां वाइब आवर फाइव समी करन एक में रखने पर तो समी करन एक दखिए यहां पर आपके मन में आगा कि शर आपने फाइव क्यों लिया तेक बार आप सभी को मैं सियोर करना चाहता हूं कि यहां पर आप वाई का मन जीरो माइनस दो माइनस फाइव क्यानी कुछ भी ले सकते हैं बट जो मान लेंगे वहाँ आप यहां पे सही से पूट करके अगला क्या है न ? तो यह हो गया तो यह बराबर हो गया बीस घर दीक दूसी यानि बराबर दस रखने पर ने लिए तो ठीक तो इसमें देखेंगे एकस बराबर हो जाएगा बीस घरड़ेड़ दू गुन्य दस दूगुने दस तो एकस बराबर हमारा हो जागा थोरी सी लाइट चली गई है बस तुरत आप लोगी दुआ से कोई प्रॉब्लम नहीं है मैं तुरत अभी इन भटरोन करता हूँ देखेगा अब देखते रही है देखी आगे आना तो चिंता नहीं करना है बिलकुल सारा यहा दस दूनी के बीस यानी बराबर जीरो तो फिर से हमारा एक सबराबर जीरो तो य वराबर क्या आगे दस अब चले ग्राफ की सहता से बताना था एक अगर पेंसिल का अदाम इतना है तो इतना वह गराफ में बताए यह देखे दो बिंदू निकाल लिए दस और पात जीरो दस सबस्क्राइव धितन ऐश्राट है तो गराफ ही दिने के लिए सपेसे कमी हो रही है चलिके एक टो आप एक जहीए कर दिले जहूं तो ed competent यह मैंने अप्र किदए ठीक ना यां सब्सक्पर निभी कि अधिक कि अखिलेट जाओंतर देखें कितना है दस वाई वराबर कैया था पांच दो लाइन क्षिछने के लिए कम से कम दो पॉइंट्स चाहिए ज़्यादा कितना विश्थ तासे हम क्या करते हैं खिशते कैसे लाए थे ग्राफ आप देख चीज को मिटा रहा है आप इसकी ले सकते हैं वीडियो पोच करके आप इसको उतार सकते हैं यह कर लिया है बहुत ही जीए स्ट्वेंस कहीं से कोई घवरानी की जरूरत नहीं है अब इसका ग्राफ कैसे खिचा कबोढ़ा है पहले हम क्या करते हैं एक होरीजेंटल लाइन फरेक ब्हारीजेंटल लाइन है जो एक वह होंकर है दिह यह है यह वाई यह हो गयां वाइडह को हम लोग बोलते ह apologized दो और Date यहाहां से ले ड़indi या मुल बिंदू की और मुल बिंदू का alarm 00 होता है यह पर XAl को आफ एक्स भी जीनुव, वैगि जीडू तरीके से हम मिलने को उल्थी 10 तक देयो तो छलिए 10 है को या का मंत हुपार लेता है इधर माइनस में तो जरूरी है नहीं भी ले सकते हैं आप लिख सकते हैं समझने कि एक दो तीन चार पाँच एक दो तीन चार पाँच यह ध्यान दीजिए मैंने या नास से लिया है बारा छोटा प्रेंट सो जाएंगे इस अधर का जो डिस्टेंस है आप इंच की साहता से मैंने इकोल बना चाहिए अब चलिए इसको मैं अले खिस्ता हूं एक सबराबर हमारा क्या है दस एक सबराबर पहले लिख लेजिए वन तू थीरी फोर फाइफ सिक्स सेवें एट नाइन और यह तेन इधर है वन तू थीर सबराबर दस तो यहां पर है आप दूझे है कि इसका मान यहां पर तो यह लाइन पर ही रहे एक्स बरावर यहां पर देखिए यह देखिए ठीक है ना एक्स बरावर है दस तो वाई बरावर है पांच एक्स के सामने दस के सामने और वाई बराव पांच के सामने देखिए यहां पर यहां पे पॉइंट होगा यहां पे इसको चले मिटा देते हैं एक्स बराबर दस और वाई बराबर पांच आप इंच की सहता से बेंगे यहां पर होगा किलियर है अब देखे अब है X बरावर जीरु और Y बरावर दस X बरावर जीरु और Y बरावर दस तो यहां पर हो गए ठीक है ठीक है flaw अब इसको मिला देजिए ठीक है यह हमारा क्या होगए अब देखिए एक चीज और इस में लेते हैं कि बोला था जब एक कलम का मुल्य आठ रूपया में मिली हूँ इसमें एक चीज और इंक्लूड करें देखिए ध्यान से देखेगा एकस बराबर आठ या यहां पर देखे एकस बराबर अगर आठ होगा ध्यान से यहां पर देखे तो य का मान अपका इप्रमेटिक इसी लाइन पर आ जाएगा ठीक है ना देखिए लाइन भी टे रहा है इस बज़ासे से वह एकस बराबर दस और यहां पर यहां पर यह तिक यहां पर अपने लिए ध्यान से देखे कलम को एकस माने थे हां पर देखे एकस का मान अगर हम आठ लिए देखिए है इसको थूरा सा बनाथे हां पर देखिए एकस बराबर आट यानी एक कलम का मुल्याठ रूपया हो समझी यहां पे तो बराबर हो जागा 20-2 भाई ठीक है अब देखे यह आठ इधर पालास भी से उदर जागा यहां पर आप लिख सकते हैं एक समराबर हो जागा वाई बराबर हो जागा तो यहां पर आप लिख सकते हैं एक समराबर आठ वाई बराबर चो और इसकी सहाता से अप लिख सकते हैं कि एक सका मांजवाट हुआ तो यह बराबर छो उपया और वाई क्या था एक पेंसिल का मुल्य बराबर छो रुपिया यह बन दिया है इसको आराम से काके जगा स्ट्वर्ट्स आप उतार लिजे मैं उम्मीद करता हूं कि यह कुस्ष्ण आप समझ चुके होंगे यदि कुस्ष्ण आपको समझ में आया हो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक कर सकते हैं शेयर कर सकते हैं और आग